तो मैं मोधी जी को कहना चाहता हूँ मोधी जी अगर केजरी वाल भरष्टाचारी है तो फिर इस दुनिया के अंदर कोई इमानदार नहीं है देश का प्रधान मंत्री जो सर से लेके पैर तक भरष्टाचार के अंदर डूबा हुआ है उसके लिए भरष्टाचार मुद्दा कैसे हो सकता है इन्हों ने तो मिर को तब ही कह दिया था उस दिन जिस दिन असेंबली में मैंने स्पीच दी थी शाम को सुंजय सिंग का मैसेज आया है कि कि अर्विंज यब अगला नमबर आपका है कल सत्यपाल मलिक जी ने एक इंटर्वियू दिया मैं वो सुन रहा था सत्यपाल मलिक जी ने कहा मोदी जी को भरष्टाचार से कोई परहेज नहीं है यह मैं तो नहीं कह रहा हूँ यह तो उनकी अपने गवर्नर कह रहे हैं सत्यपाल मलिक जी कौन है सत्यपाल मलिक जी मोदी जी के बहुत खास लोगों में गिने जाते थे उन्हें पहले उन्हों जम्मु कश्मीर का गवर्नर बनाया फिर उन्हें गोआ का गवर्नर बनाया फिर उन्हें मिजुर मिघाले का गवर्नर बनाया उन्होंने कहा कि मेरे जो इंटरेक्शन हुए मोदी जी के साथ उसमें पता चलाया है कि मोदी जी को भरष्टाचार से किसी तरह का परहिज नहीं है। उसी इंटर्वी में उन्होंने कहा कि इन लोगों के कुछ मुख्यमंत्री हैं जो भरष्टाचार करते हैं खूब पैसे कठे करते हैं लेकिन वो सारा पैसा मुख्यमंत्री अपने पास नहीं रखते हैं वो पैसा उपर भेजते हैं और वहां से वो पैसा उनकी दोस्त की कमपन के अंदर इंवेस्ट होता है मैंने भी तो इसी तरह का कुछ कहा था अपने उसमें तो चलो मेरी बात तो नहीं मानी अब तो गवर्णर इनके अपने गवर्णर कह रहे हैं तो ऐसा व्यक्ति जो इतना भ्रष्टाचार कर रहा है उसके लिए भ्रष्टाचार मुद्दा हो इन नहीं सकता उनके लिए भ्रष्टाचार मुद्दा थोड़ी है तो फिर यह आम आदमी पार्टी के पीछे क्यों पढ़े हैं 75 साल के भारत के इतिहास में किसी एक पार्टी को इतनी बुरी तरह से टार्गेट नहीं किया गया जिस तरह से आम आदमी पार्टी को ये लोग ट तो अब ये मेरे पीछे पढ़े हैं मुझ तक पहुचने की कोशिश कर रहा है किसी पार्टी को इस तरह से नहीं टार्गेट किया गया जिस तरह से आम आदमी पार्टी को टार्गेट किया गया उसका एक कारण है वो कारण है कि 75 साल के बाद आम आदमी पार्टी ने इस दे साल प्रधान मंतरी मोधी जी खुद वहां पे मुख्य मंतरी रहे, तीस साल के अंदर ये एक सरकारी स्कूल ठीक नहीं कर पाए, एक भी एक भी सरकारी स्कूल ठीक नहीं कर पाए, जब मोधी जी को फोटो खिचवाने के लिए सरकारी स्कूल में जाना था तो एक temporary class, एक पांच साल के अंदर हमने सारे सरकारी स्कूल ठीक कर दिये, इस देश के लोगों को आम आदमी पार्टी ने एक उमीद दी है, कि केवल आम आदमी पार्टी उनकी गरीबी दूर कर सकती है, उनको शिक्षित कर सकती है, उनके बच्चों को रोजगार दे सकती है, आम आदमी पार्टी ने इस देश के लोगों को उमीद दिये, प्रिधान मंत्री जी उस उमीद को कुचलना चाहते हैं, प्रिधान मंत्री जी नहीं चाहते कि वो उमीद आगे बढ़े, क्योंकि अभी तक इन सारी पार्टीों को कि मिलके जो लूट चल रही थी, अगर इनको स्कूल आने पड़ गए तो उनको लूटने के लिए पैसे नहीं बचेगा, तो कल इनोंने मेर को बुलाया है, मैं जाओंगा कल CBI में, और मैं फिर से अंतमी यह कहना चाहता हूँ कि प्रिधान मंत्री जी, अगर केजरी वाल चोर है, केजरी वाल भ्रष्टाचारी है, तो इस दु प्रेस कॉंफरेंस करकर के यही कह रहे हैं कि केजरी वाल को गिरफ्तार करेंगे, तो अगर BJP ने CBI को ओर्डर दे दिये हैं कि गिरफ्तार करना है, तो फिर CBI उसको नकार कैसे सकती है, BJP के ओर्डर तो मानेंगे वो लो?